Friends, exam guru YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि भारत में जो नोट छपते हैं वो कहाँ कहाँ छपते हैं और साथ ही साथ भारत में जो कॉइन्स छपते हैं, कॉइन्स की बनावट होती है वो कहाँ पर बनते हैं। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो भी वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं नोट की। जो भारत में नोट छपते हैं, जैसे कि आपने देखा है अभी कि 200, 500, 2000 के जो नोट हैं ये सब कहाँ छपते हैं? भारत के अंदर चार स्टेट के अंदर, यानी फोर स्टेट में इनकी प्रिंटिंग होती है। ठीक है, कौन कौन से चार स्टेट हैं वो? आपके सबसे पहले जो स्टेट है वो एक है देवास। देवास कहाँ पर है? ये आपका मध्य प्रदेश में है, एमपी में, यानी एमपी के देवास में भारतीय करेंसी जो है, नोट है, वो छपते हैं। दूसरे सेकंड है आपका नासिक। नासिक कहाँ है? नासिक आपका महाराष्ट्र में है। ठीक है, महाराष्ट्र। और जो तीसरी जगह है जहाँ नोट छपते हैं वो है आपका मसूरी। मसूरी कहाँ है आपकी? ये कर्नाटक के अंदर है। ठीक है, कर्नाटक जो स्टेट है ये रहा आपका कर्नाटक, यहाँ पे छपते हैं। ओके, और जो फोर्थ स्टेट है आपका वो है वेस्ट बंगाल का सलबोनी। ठीक है, जो वेस्ट बंगाल का सलबोनी है यहाँ पर भी नोट प्रिंट होते हैं। भारत के चार स्टेट होते हैं, चारों में जो इनके लिए इंक यूज़ करी जाती है वो अवेलेबल है। ठीक है, जो इनके लिए इंक यूज़ करी जाती है वो अवेलेबल है चारों के चारों स्टेट में। जहाँ से गवर्नमेंट ऑर्डर देती है उसी स्टेट में प्रिंट होते हैं, फिर वो आरबीआई के पास, RBI reserve bank of India, इनके पास आ जाते हैं। और फिर ये क्या करती हैं, कमर्शियल बैंक यानी कि जो वाणिज्य बैंक होते हैं, जैसे कि स्टेट बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, इनके द्वारा वो मार्केट में लेके आ जाते हैं। ओके, तो अभी तक आपको ये क्लियर हुआ कि भारत के अंदर नोट कहाँ प्रिंट होते हैं और वो कैसे कंज्यूमर यानी कि जो हम लोग हैं हमारे तक, पब्लिक तक कैसे वो पहुँचते हैं। कैसे पहुँचते हैं? इन चारों स्टेट में जैसा ऑर्डर मिलता है आरबीआई के द्वारा, आरबीआई ऑर्डर देती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, और उसके बाद इनके कहने पे जितनी क्वांटिटी रिक्वायर्ड होती है नोट की, जितनी आवश्यकता पड़ती है उतने नोट प्रिंट होते हैं और फिर वो नोट आरबीआई के पास आते हैं। आरबीआई क्या करती है, फिर वो जो कमर्शियल बैंक है, जैसे कमर्शियल बैंक कौन कौन से हैं आपके, कमर्शियल बैंक के अंतर्गत, कमर्शियल बैंक के अंतर्गत आपके आते हैं एसबीआई, पंजाब नेशनल बैंक, पीएनबी, तो ये सब जो बैंक हैं इनके यहाँ पर नोट पहुँचाए जाते हैं, फिर वहाँ से हम लोगों के पास ये आ जाते हैं। ओके, तो ये थी बात नोट की। अब हम बात करते हैं कॉइन्स की। जैसे कि पता होगा भारत के अंदर जो नोट होते हैं उसका कंट्रोल जो होता है किसके पास होता है? आरबीआई के पास। ठीक है, जितने भी नोट प्रिंट होते हैं वो सारे कंट्रोल किसके द्वारा किए जाते हैं? आरबीआई के द्वारा। आरबीआई की फुल फॉर्म क्या है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, जितने भी नोट होते हैं वो सारे इनके अंतर्गत आते हैं, यही उनको ऑर्डर देते हैं कितने नोट प्रिंट करने हैं और कितने नोट प्रिंट नहीं करने हैं। ठीक है, तो नोट से संबंधित जितने भी डिसीजन होते हैं वो आरबीआई के हेड जो होते हैं वो लेते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं, जैसे कि आपको पता होगा वर्तमान में जो आरबीआई के के जो Governor है वर्तमान में वो कौन है? शक्तिकांत दास। आरबीआई के जो Governor हैं इस समय वर्तमान में वो हैं शक्तिकांत दास। ठीक है, और आरबीआई है कहाँ? आरबीआई आपका मुंबई में, महाराष्ट्र में। ठीक है, तो चलिए अब हम बात करते हैं, इसे हम जो आरबीआई है उसे हम Governor शक्तिकांत दास मैंने बता दिया, इसे हम अपने देश का बैंक यानी कि जो हमारे नेता हैं जितने भी उनके द्वारा सरकार बनाई जाती है, हमारे देश की जो सरकार है उसे सरकार का बैंक भी बोल सकते हैं। ठीक है, जो आरबीआई होती है वो सरकार का बैंक भी होती है। आरबीआई किसका बैंक होती है? सरकार का, क्योंकि गवर्नमेंट जो होती है इससे ही सारे फंड वगैरह लेकर के आगे प्लानिंग करती है, योजना बनाती है। चलिए, तो अभी हमने क्या पढ़ा कि भारत के अंदर नोट कहाँ छपते हैं, आरबीआई कंट्रोल करती है। आरबीआई कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, मुंबई में, महाराष्ट्र के मुंबई में। और अब हम पढ़ेंगे इनके जो Governor है वो शक्तिकांत दास है। अब हम बात करते हैं कॉइन्स की। देखिए कॉइन्स जो होता है वो अलग-अलग स्टेट में छपते हैं वो भी। अब मैं आपको पहचान करना बताऊंगा कि कैसे हम पता कर सकते हैं कि कौन सा कॉइन किस स्टेट का है। तो आइए देखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। चलिए देखिए, सबसे पहले बात करते हैं हम किसकी। जैसे कि आपको ये नोट दिख रहा होगा, कॉइन, देखिए ये जो कॉइन दे रखा है इस कॉइन के ऊपर कोई सिंबल नहीं है, नो मार्क, यहाँ पर कोई सिंबल नहीं है। कोई सिंबल मतलब अभी मैं बताऊंगा यहाँ पे किस तरीके के सिंबल होते हैं। कोई सिंबल नहीं दे रखा, ब्लैंक है। तो जो ब्लैंक होता है वो नोट कहाँ छपता है, कहाँ प्रिंट होता है? वो प्रिंट होता है आपका कोलकाता में। ठीक है, जिसके नीचे कोई भी निशान नहीं होता, कोई सिंबल नहीं होता, वो कॉइन आपका कहाँ छपता है? कोलकाता में। ओके, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। अब इसके ऊपर निशान नहीं था, अब हम देखते हैं जिनके ऊपर निशान होता है। देखिए आपने जैसे कि ये देखा होगा, ये एक रुपये का पुराना कॉइन है, ठीक है, 1989 का। इसमें आपको ये दिख रहा होगा डॉट सा, ठीक है, ये आप देखेंगे ये कहाँ दिख रहा है, डॉट सा दिखता है ये। तो इस डॉट सा जहाँ जिस भी कॉइन में होता है वो कहाँ प्रिंट होता है, नोएडा में, उत्तर प्रदेश के नोएडा में। ठीक है, आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। N O I D A, ये नोएडा की स्पेलिंग है। इसकी फुल फॉर्म भी है, आपको शायद ना पता हो। इसकी फुल फॉर्म क्या है, इसकी फुल फॉर्म है किसकी, नोएडा की। तो आइए, क्या है इसकी फुल फॉर्म? इसकी फुल फॉर्म है new Okhla, new Okhla industrial development authority. ठीक है, क्या है, new Okhla industrial development authority, ये नो नोएडा की फुल फॉर्म है। चलिए मैंने आपको एक और एक्स्ट्रा चीज़ बता दी। तो जिसके पीछे कॉइन्स में डॉट लगा होता है वो नोएडा में छपते हैं। आगे आप बात करते हैं जिस कॉइन के नीचे स्टार होगा, ठीक है, जैसे कि आपको दिख रहा है इसमें स्टार दिख रहा होगा, ये जिस कॉइन्स में स्टार होता है वो कहाँ प्रिंट होते हैं, वो कहाँ छपते हैं, बनते हैं, वो बनते हैं हैदराबाद में। ओके, चलिए, और जो नेक्स्ट है जिसके नीचे डायमंड का निशान होता है यानी ईंट का निशान होता है हीरे जैसा, ठीक है, तो उस वो कहाँ बनते हैं, मुंबई में। जिनके नीचे ऐसा ईंट का निशान होता है वो कहाँ बनते हैं, मुंबई में। ओके, तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने आपको इसमें नोट की प्रिंट के बारे में बताया और साथ ही साथ में मैंने आपको बताया कॉइन कहाँ कहाँ छपते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। अभी के लिए इतना ही। Have a nice day.